हलो फ्रेंड्स हम फिर हाजिर हैं इस बार हमारा नया वीडियो लेकर सबसे पहले मैं रिक्वर्स करूँगा कि आप हमारा चनल सब्सक्राइब करें और अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर करें और इसे लाइक करें इस बार हम स्टार्ट करेंगे चेप्टर नमबर 2 के कुछ और क्वेशन्स के साथ पिश्ली बार हम लोगोंने चेप्टर 2 से कुछ 40 क्वेशन्स आपको दिये थे इस बार हम लोग फिर आपके सामने कुछ नए क्वेशन्स लेकर आये हैं और क्वेशन्स रहेंगे कुछ इस प्रकार दीव्य वदान में कौनसी राजा को दर्म विवर्धन कहा गया है आंसर राजा कुणाल को जिनोंने अश्योक के बाद राजगदी संबाली थी आंतिम मोरी समराट कौन था उत्तर व्रदत आंतिम मोरी समराट थे बारत में पहली बार केंदरिकत शाषिन व्यवस्ता की स्थापना किस काल में हुई थी आंसर मोरी काल में कोटिली ने राजा के कितने अंग निदिष्ट किये हैं पहला राजा दूसरा अमातिर तीसरा जनपर चोथा दूर्ग पांचवा कोश छटा सेना और आपका सात्वा मित्र तीर्थ के अध्यक्ष को क्या कहा जाता था आंसर महामात्र कहा गया था उत्तर मंत्री पुरोहीत सेनापति और यूराज क्वेस्ट नमबर सेवन समाहरता का क्या कारी था उत्तर राजे से वेकतित करना आय और वेका ब्यूरो रखना वास्टिक बजट तयार करना क्वेस्ट नमबर एट सन्नी दाता का कारी क्या था उत्तर सामराजी के विबिन भागों में कोजर और अन्नागार बनवाना ये कारी थे सन्नी दाता के ट्वेस्ट नमबर नाइन समराट अशोक के शाषन काल में प्रशाषन की सबसे छोटी के का मुखिया कोन था और वह कितने गाहों का शाषन समालता था उत्तर समराट अशोक के शाषन काल में प्रशाषन की सबसे छोटी के का नाम गोब था और वह दस गाहों का शाषन समालता था उत्तर सेनिक प्रबन की देखरेक समालने और उसकी देखरेक करने वाला अधिकारी अन्तपाल कहलाता था उत्तर समराट अशोक के शाषन काल में नगर नियाएदिश को वो जन्दपन नियाएदिश को क्या कहा जाता था उत्तर समराट अशोक के शाषन काल में नगर नियाएदिश को व्यावारिक महामात्र वो जन्दपन नियाएदिश को राजुक कहा जाता था Q12. इंडिका किसके द्वरा लिखी गई थी? उत्तर. मेकस्तनीज द्वरा लिखी गई थी Q13. अर्थसास्त्र किनके द्वरा लिखी गई थी? उत्तर. कोटिली द्वरा लिखी गई थी Q14. शुंगवन की स्टापना किसने की? उत्तर. शुंगवन की स्टापना पुष्य मित्र शुंग ने की थी? 185 इस्वी पुरू में Q15. पुष्य मित्र कौन था? उत्तर. मौरी राजा व्रहदत का प्रदान चनापती था Q16. पुश्य मित्र शुंग ने अपने शाषिन काल में कितनी बार अश्व में यगी किया था? Q17. साथ वहन वंश की निव किस ने डाली? Q18. साथ वहन वंश और किस नाम से विख्यात था? Q19. किनके आक्रमन के कारण साथ वहन वंश की शक्ती में हास होने लग गया था? Q20. साथ वहन वंश के शाषक कौनसे दर्म के अनुयाई थे? Q21. सर्वप्रतम विख्यात था? Q22. ब्राहमनों को भूमी अनुदान में देने की प्रथा कौनसे वंश से प्रारम हुई थी? Q22. दकन में चेती विहार जो वास्तुकला का अद्बुत उधारन हैं, कितना मिटर लंबा वंश मूचा है? Q23. गुप्त वंश का संस्तापक कौन था? Q24. गटोत गच के बार गुप्त वंश का शाशक कौन बना? Q23. गुप्त वंश का अगला शाशक बना? Q26. गुप्त संस्तापक किस ने चलाया? Q27. गुप्त संस्तापक कौन था? Q23. अपना उपना उत्रादिकारी, किसे नियुक्त किया? Q23. अपना उत्रादिकारी समद्ण में गुप्त को नियुक्त किया.